वायु प्रदूषण पर आप नेता प्रियंका कक्कड़ का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा कि देश में सबसे प्रदूषित राज्यों में हरियाणा और पंजाब का नाम शामिल है, लेकिन प्रदूषित बावन जिलों में हरियाणा के 20 और पंजाब के सिर्फ दो जिले हैं। इस वक्त प्रदूषण और पराली जलाने से संबंधित है। पंजाब में आप सरकार आई है, हमने प्रदूषण पर लगातार काम किया है, पराली जलाने से होने वाला प्रदूषण कम हुआ है। हरियाणा सरकार लेकिन इसे कम करने में नाकाम क्यों रही? आम आदमी पार्टी की तरफ से हरियाणा सरकार पर पराली जलाए जाने को लेकर एक तरह से निशाना साधा गया है। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में आप नेता प्रियंका कक्कड़ ने ये तमाम बातें कही। उन्होंने कहा कि सबसे प्रदूषित बावन जिलों में हरियाणा के 20 जिले हैं और पंजाब के सिर्फ दो जिले इसमें शामिल हैं।
एक दिल्ली एकमात्र सरकार है जहां आप देखेंगे कि अरविंद केजरीवाल जी, हमारे एनवायरनमेंट मिनिस्टर गोपाल राय जी लगातार ज़मीनी स्तर पर, ग्राउंड पर उतरकर काम कर रहे हैं, एसी में बैठ के बातें नहीं करते। दिल्ली के दिल्ली सरकार और दिल्ली की जनता ने इतना अथक प्रयासों से इस बार हुआ है कि 200 गुड एयर डेज भी थे और पंजाब में भी हमने पराली रिडक्शन 50 टू 67 परसेंट रिड्यूस कर दिया है। हम स्वीकार कर रहे हैं, हमने मॉनिटरिंग करी है हर जगह, पर बाकी सरकारें तो मॉनिटरिंग तक नहीं करवा रही। अभी मैंने कल की एक रिपोर्ट पढ़ी जहां देश के 52 जिलों में जो सबसे प्रदूषित माने जाते हैं उनमें से 20, 22 जिले हरियाणा में हैं और सिर्फ दो पंजाब।
इस बीच हरियाणा के कृषि मंत्री JP Dalal का ट्वीट सामने आया। उन्होंने लिखा, हमने केजरीवाल और भगवंत मान से पानी मांगा है, पराली का धुआं नहीं। पिछले तीन दिनों में पंजाब में पराली जलाने के मामले बढ़े हैं। पराली जलाने की घटनाओं का आंकड़ा भी उन्होंने शेयर किया। तो ये ट्वीट हरियाणा के कृषि मंत्री JP Dalal ने किया है। आपको बता दें कि इन दिनों पंजाब और हरियाणा के बीच पराली जलाए जाने को लेकर वार पलटवार का सिलसिला लगातार जारी है। कृषि मंत्री JP Dalal ने एक ट्वीट किया, हमने केजरीवाल और भगवंत मान से पानी मांगा है, पराली का धुआं नहीं। उन्होंने पंजाब में पराली जलाए जाने के आंकड़े भी शेयर किए। हमारे साथ इस बेहद अहम खबर पर हमारे स्टेट हेड जितेंद्र चौधरी सीधे बने हुए हैं। मेरे साथी हरसिमरत पॉल भी इस खबर पर बनी हुई है। जितेंद्र, आपका रुख कर रहे हैं पहले, पराली जलाए जाने को लेकर पंजाब और हरियाणा बिल्कुल आमने सामने है। आम आदमी पार्टी की तरफ से प्रियंका कक्कड़ ने कहा कि हमने मॉनिटरिंग की है, पराली जलाए जाने के मामले कम हुए हैं और पंजाब में पराली जलाने से प्रदूषण नहीं हो रहा। इधर हरियाणा के कृषि मंत्री JP Dalal ने कहा है कि पंजाब में लगातार पराली जलाई जा रही है और इस वजह से प्रदूषण बढ़ रहा है। यूं ही इल्जाम तराशियों का दौर चलता रहेगा जितेंद्र, इस मसले का हल निकलेगा नहीं शायद। दोनों राज्यों की सरकारें आमने सामने है इस मसले को लेकर।
देखिए, बिल्कुल मुमताज, इस मसले पर बयानबाजी जो है वो हर बार देखने के लिए मिलती है जब मौसम सर्द होता है और जो प्रदूषण का स्तर है बढ़ता हुआ जब नजर आता है। लेकिन यहाँ बयानबाजियों की बात के साथ साथ आंकड़ों की बात भी जो है वो ज़रूर देखनी चाहिए और इन्हीं आंकड़ों को हरियाणा के कृषि मंत्री JP Dalal की तरफ से ट्वीट कर जानकारी दी गई है। हरियाणा के अंदर जहां आंकड़े सौ के सौ के पार भी नहीं हो रहे प्रतिदिन के जो आंकड़े हैं, वहीं पंजाब के अंदर ये आंकड़े जो हैं प्रतिदिन 1500 से अधिक हैं। ये अपने आप में दर्शाता है कि कितनी अधिक जो गंभीरता है इस मसले पर बरतने की आवश्यकता है पंजाब को, क्योंकि ये आंकड़ों की बात है, यहाँ बयानों की बात नहीं है, यहाँ सरकारों की बात नहीं है, यहाँ सियासत की बात नहीं है। जब आंकड़े इस तरीके से नजर आते हैं तो ये साफ दर्शाता है कि पराली कहाँ पर कितनी बड़ी मात्रा में जल रही है और किस तरीके का प्रदूषण हो रहा है। कृषि मंत्री JP Dalal की तरफ से जो आंकड़े एक नवंबर से लेकर के तीन नवंबर यानी तीन दिन के जो आंकड़े शेयर किए हैं, उसमें एक नवंबर को निन्यानवे केसेस हरियाणा के अंदर थे, तो वहीं पंजाब के अंदर 1921 केसेस थे। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना बड़ा अंतर जो है वो यहाँ पर है। जहाँ निन्यानवे केस है हरियाणा में, वहीं 1921 केस एक नवंबर को ही पंजाब के अंदर है। 48 केस 2 नवंबर को हरियाणा में है और सोलह सौ अड़सठ केस 2 नवंबर को पंजाब के अंदर है। तीन नवंबर को 28 केसेस है, यानी लगातार जो अंतर है वो घट रहा है। पहले दिन निन्यानवे, अड़तालीस और 28, एक नवंबर से तीन नवंबर, और जबकि दूसरी तरफ पंजाब के अंदर 1921, सोलह सौ अड़सठ, पंद्रह सौ इक्यावन आंकड़ा यहाँ भी घट रहा है, लेकिन 1500 से ऊपर का ही ये पूरा आंकड़ा है। कुल मिलाकर के तीन दिन में 5140 केस जो हैं वो पंजाब के अंदर हैं, तो वहीं कुल 175 केस इन तीन दिनों के अंदर हरियाणा के अंदर है, जो इस बात को दर्शा रहा है कि इस पर बयानबाजी या राजनीति से हट करके सटीक कदम जो है वो सियासत में उठाए जाने चाहिए। और कृषि मंत्री JP Dalal ने यही तंज जो है वो पंजाब सरकार पर, मान सरकार पर, केजरीवाल सरकार पर यहाँ पर जो है कसते नजर आए हैं कि उनकी तरफ से पानी मांगा गया है, पराली का धुआं नहीं।
हम्म
जी मुमताज।
जी जितेंद्र, उधर आम आदमी पार्टी की तरफ से कहा जा रहा है कि हम तो मॉनिटरिंग कर रहे हैं, हम तो चीजों को संभाल भी रहे हैं। और प्रियंका कक्कड़ ने यह भी कहा कि जो देश के सबसे प्रदूषित बावन जिले उनमें हरियाणा के बीस हैं, पंजाब के सिर्फ दो जिले उसमें शामिल हैं। वो कहते हैं कि हरियाणा सरकार पराली जलाए जाने के मामलों को कंट्रोल करने में नाकाम साबित हो रही है।
देखिए, बिल्कुल ये तमाम चीज़ें जो हैं, जो बड़े जो एनवायर एनवायर जो पर्यावरणविद हैं उनकी तरफ से इसको लेकर के जानकारी जो है वो दी, दी जा सकती है कि इस समय हवाओं का दबाव किस प्रकार से होता है, पश्चिमी विक्षोभ जो है उसका असर किस तरीके से पड़ता है दिल्ली और एनसीआर के क्षेत्र में, क्योंकि दिल्ली के अंदर भी लगातार प्रदूषण जो है वो बढ़ रहा है, यहाँ पर भी स्थिति जो है वो ख़राब होती जा रही है।
हम्म
तो वहीं हरियाणा में भी जो दिल्ली से सटे ज़िले हैं या फिर जो पंजाब से लगते ज़िले हैं वहाँ साफ तौर से इसका असर देखने के लिए मिल रहा है।
हम्म जी जी।
हवा खराब से बेहद खराब की श्रेणी की ओर लगातार बढ़ रही है। 400 से भी अधिक का एक्यूआई जो है 7 से अधिक जिलों के अंदर हरियाणा में बना हुआ है और इसको लेकर के अब चिंताजनक स्थिति बनती नजर आ रही है।
जी।
इसमें संख्या को ना गिन करके इसके कॉज को अगर देखा जाए तो ज़्यादा बेहतर होगा।
ठीक। हम्म। हम्म।
कहाँ पर कितने ज़िले हैं या पर कहाँ पर कितना प्रदूषण है, ये तमाम जो विषय हैं वो अपने आप में हवाओं से जुड़े हुए हैं, फिजाओं से जुड़े हुए हैं और ऐसी स्थिति में ये का, इसके कारण की अगर
सही कह रहे हैं जितेंद्र, आप एक दूसरे पर इल्जाम रखने से कुछ नहीं होगा, मामले का हल निकालना जरूरी है, वो चाहे पंजाब सरकार हो या फिर हरियाणा सरकार। बेहद शुक्रिया जितेंद्र, इस अहम बातचीत के लिए बहुत शुक्रिया आपका। इस बीच मैं हरसिमरत पॉल, मेरे साथी, उनका रुख कर रही हूँ। पंजाब के हवाले से हरसिमरत पॉल से बात करेंगे। हरसिमरत, इल्जाम तराशियों का दौर लगातार जारी है। पंजाब और हरियाणा सरकार एक दूसरे पर पराली जलाए जाने को लेकर लगातार इल्जाम रख रहे हैं, लेकिन असल सूरत हाल क्या है पंजाब में हरसिमरत, आप जरा तफसील से बताइए।
जी बिल्कुल मुमताज़, पिछले कुछ दिनों में देखा जाए तो पराली के आंकड़े जो हैं वो ज़रूर बढ़े हैं, पर अगर बात की जाए अक्टूबर माह की तो अक्टूबर माह में ही ये जो आंकड़े हैं पिछली बार से कम हैं। अगर अब की बात की जाए तो ये तकरीबन 9000 के करीब पराली जलाने के मामले जो है वो सामने आए हैं, पर आपको अगर पिछले साल का इंडेक्स बताएं तो ये मामले उस समय सतारह हज़ार के करीब थे और इस समय जो है ये तकरीबन 9000 के करीब है। और आपको ये भी बताएं कि मान सरकार जो है लगातार पराली जलाने के लिए जो किसान हैं उनको जागरूक कर रही है और कई चीज़ों के साथ समझा रही है कि इस बार जो पराली है वो ना जलाई जाए। शायद इसी का ये नतीजा है कि इस बार पंजाब में पराली जलाने के जो मामले हैं उनमें पचास फीसद तक की कमी आई है। और साथ ही साथ इन मामलों पर सियासत जो है वो होती रहती है, क्योंकि पराली के जो अवशेष हैं या फिर जो धुआं उठता है उससे कहीं ना कहीं पंजाब भी प्रदूषित होता है और साथ में अगर और राज्य हैं तो वहाँ पर भी प्रदूषण होता है। तो साफ तौर पर अगर प्रदूषण इस तरह से किया जाएगा, पराली जलाई जाएगी तो सबसे ज़्यादा जहर जो है वो पंजाब की ही आबो हवा में घुलेगा। तो ऐसे में जागरूकता का काम जो था वो पिछले साल से शुरू किया गया था। मान सरकार ने, मैं आपको बताऊं कि जो मंत्री थे, कृषि मंत्री थे, उनके घर पर ही एक टीम बिठाई गई थी और वो टीम मॉनिटरिंग कर रही थी कि कहाँ पर पराली जो है वो जलाई जा रही है। और आपको ये भी बताएं कि साथ ही साथ जो अधिकारी इससे संलिप्त रहते हैं तो जुड़े रहते हैं, खास करके डीसी, अगर मैं उनकी बात करूं, अलग अलग जगह के सबको इसकी सूचना दी गई थी और जैसे ही कहीं पर पराली जलाने का मामला सामने आता था तो वहाँ पर पहुंचकर अधिकारी जो है पराली को बुझाते थे और साथ ही साथ केस भी दर्ज किया जाता था। तो इस तरह की जो कार्रवाई थी वो पिछले साल अमल में लाई गई थी। ठीक इस साल भी मॉनिटरिंग टीम जो है वो बिठाई गई है। शायद इसी का नतीजा है कि इस बार पंजाब में जो मामले सामने आए हैं पराली जलाने के वो पचास फीसद तक कम आए हैं।
हम्म।
पर हालांकि मैं पिछले दिनों की बात करूं तो ज़रूर इसमें कुछ इजाफा देखने को मिला है, पर हालांकि अभी कितने मामले हैं ये रिपोर्ट नहीं हो पाए हैं। साथ ही साथ अगर ए क्यू आई की बात की जाए तो जिस तरह से बाकी जगह पर देखने को आ रहा है कि बहुत सारा जो प्रदूषण है वो हुआ है, 300 से ज़्यादा कहीं कहीं पर ए क्यू आई पहुंच चुका है, उसको लेकर के पंजाब में हालात फिर भी ठीक हैं।
हम्म। हम्म।
आपको ये बताएं कि बावन जिलों की लिस्ट जारी की गई थी जिसमें ए क्यू आई जो है उसमें बताया गया था कि इनका तीन सौ से ज़्यादा रहा है।
हम्म।
इसमें पंजाब के सिर्फ दो ही ज़िले उनका नाम सामने आया है जिनमें ए क्यू आई जो है वो तीन सौ से ज़्यादा पाया गया है। बाकी सभी जगह पर हालात जो है वो ठीक बताए जा रहे हैं।
हम्म।
जी मुमताज़।
हरसिमरत, पंजाब में पराली जलाए जाने से हरियाणा में भी दिक्कत होती है और यही वजह है कि हरियाणा के कृषि मंत्री JP Dalal ने भी एक ट्वीट करके पंजाब सरकार पर निशाना साधने का कोई मौका चूका नहीं है। वो लिखते हैं कि हमने पंजाब से पानी मांगा था, धुआं नहीं मांगा। इल्जाम चाहे कुछ भी है, लेकिन पराली जलाए जाने के मामले कम नहीं हो रहे और दोनों ही राज्यों में सूरत हाल काफी खराब है, लोग प्रदूषण से आजिज आ रहे हैं।
जी बिल्कुल, इल्ज़ाम जो हैं वो ज़रूर एक दूसरे के ऊपर लगाए जा रहे हैं। जहां पर पंजाब सरकार की बात की जाए तो उनकी तरफ से जो बयान सामने आया है उसमें साफ तौर पर कहा गया है कि भारतीय जनता पार्टी जो है वो सियासत कर रही है पराली के मुद्दों को लेकर।
जी ठीक है हरसिमरत, हम आपका रुख करते रहेंगे, तमाम अपडेट लेते रहेंगे। फिलहाल आपका बहुत शुक्रिया ऐसा आम खबर के लिए।